Hi friends, welcome to Nitish universe. आज हम यहाँ पे बात करने वाले कुछ अमेजिंग फैक्ट्स जो हमारे ह्यूमन बॉडी के रिलेटेड है। उसमें फर्स्ट फैक्ट ये निकल के आता है कि हमारी बॉडी सिमेट्रिक होती है, लेकिन दोनों साइड की जो बॉडी लेफ्ट एंड राइट, बहुत बार वो बॉडी जो है वो सेम लेंथ की नहीं होती या सेम साइज की नहीं होती। इसका एक्सपीरियंस उन लोगों को आता है जो जिम में जाते हैं। जब आप जिम में जाते हो, आप जब बेंच प्रेस करते हो तो बहुत बार आपको इंस्ट्रक्टर बताता है कि आपका कोई एक हैंड नीचे जा रहा है या कोई एक ऊपर जा रहा है। ऐसा क्यों होता है? क्योंकि एक्चुअली में एक हैंड कम होता है, उसका लेंथ कम होता है। तो फिर उसके लिए उधर सॉल्यूशन बताया जाता है कि आप रॉड मत यूज़ करो, आप बस एक डम्बल्स यूज़ करो, क्योंकि डम्बल से क्या होता है, ये हाथ अलग से उठाएगा, ये हाथ अलग से उठाएगा। लेकिन फिर ये होता क्यों है? तो हमारी बॉडी किससे बनती है? हमारी बॉडी बनी है सेल से, और सेल जब ग्रो होता है तभी जाकर धीरे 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 टिश्यूज बनते हैं, ऑर्गन बनते हैं, बॉडी बनती है। जब सेल से बॉडी बन रही है तब उसमें क्या होता है कि थोड़ा सा चेंज हो जाता है, मॉडिफिकेशन हो जाता है। उसके बाद कुछ लोग है वो लेफ्ट हैंडेड क्यों होते हैं? पहले तो हम देखेंगे लेफ्ट हैंडेड राइट हैंडेड होता क्या है। आप अगर राइट हैंड से ज़्यादा काम करते हो उसका मतलब आपका लेफ्ट वाला जो हेमिस्फीयर है ब्रेन का वो ज़्यादा एक्टिवेट है। अगर आप लेफ्ट हैंड से अच्छे से काम करते हो तो आपका राइट वाला जो हेमिस्फीयर है वो ज़्यादा एक्टिवेट होता है। और कभी कभी कुछ लोगों में दोनों भी हेमिस्फीयर सेमली एक्टिवेट होते हैं, इसलिए वो दोनों हाथों से सेम एनर्जी से काम कर सकते हैं। तो लेफ्ट हैंड ही होना या राइट हैंड ही होना ये टोटली डिपेंड करता है कि आपका कौन सा ब्रेन का हेमिस्फीयर ज़्यादा एक्टिवेट है। हमारे जो फिंगर Nails है वो हमारे टो नेल से ज़्यादा ग्रो होते हैं, फास्टली ग्रो होते हैं। लेकिन ऐसा होता क्यों है? हमारे जो Nails है या हेयर्स है उसमें होता है केराटिन, और एक्चुअली हमारे जो Nails है वो बाय प्रोडक्ट होते हैं। किसके बाय प्रोडक्ट? जब हमारे बॉडी में बोन्स बनते हैं तो बोन बनने की प्रोसेस में as a side product nails बनते हैं। तो जितना बड़ा बोन होगा उतना ही उसका साइड प्रोडक्ट ज़्यादा होगा, मतलब उतना ही बड़ा नेल होता है। तो हमारे फिंगर्स हैंड के बड़े होते हैं, इसके वजह से उसके Nails भी बड़े होते हैं। इसमें बहुत सारे अदर फैक्टर आते हैं, जैसे सनलाइट आती है, आपका न्यूट्रिशन भी आता है। हमें 3D में दिखता है या हमें 2D में दिखता है? बहुत इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है, क्योंकि हम जब देखते हैं आसपास हमें लगता है वो 3D है, लेकिन क्या एक्चुअली 3D है? क्योंकि आप जब स्क्रीन पे अभी ये वीडियो देख रहे हो तो आपको वो भी ऐसा ही लग रहा है कि आप मुझे 3D में देख रहे हो, लेकिन आपको ही पता है कि आपकी स्क्रीन जो है वो 2 डायमेंशनल है। तो हमें एक्चुअली क्या दिखता है? आपके आई साइट का वो वाला एंगल जहाँ पे दोनों भी आंखों का एंगल मैच होता है, मतलब दोनों भी आंखों की इमेज को इंटीग्रेट करके हमारा ब्रेन एक ही इमेज बना देता है, वही 3D में होता है। मतलब कौन सा वाला पोर्शन? जो आपके आंखों के एग्जैक्टली सामने वाला होता है, मतलब आंखों के एग्जैक्टली सामने जो 120, this is a 120 degree angle, सो ये 120 ऐसे करके यहाँ से नीचे, ये 120 डिग्री वाला जो एंगल है वहीं पे आपको 3D दिखता है। तो मतलब आप सामने ही देख रहे हो लेकिन आपको ऊपर वाला थोड़ा सा रीजन दिखता है, नीचे वाला दिखता है। ये जो 180 का एंगल है वहाँ पे आपको 2D दिखेगा। फिंगरप्रिंट्स यूनिक क्यों होते हैं, हर एक के अलग क्यों होते हैं? सपोज हमारे हाथ पे कोई लाइंस नहीं है, कोई फिंगरप्रिंट नहीं है, तो प्रॉब्लम क्या आ सकता है? हम किसी भी चीज़ को पकड़ नहीं पाएंगे क्योंकि ग्रिप नहीं होगी। तो फर्स्ट चीज़ तो यह है कि फिंगरप्रिंट होते हैं क्योंकि किसी भी चीज़ को अच्छे से होल्ड करने के लिए। उसके बाद फिंगरप्रिंट के वजह से हमारे हाथों का सेंसेशन बढ़ जाता है, अलग अलग वाइब्रेशन को हम अच्छे तरीके से और फील कर पाते हैं, ये उसके पीछे रीज़न है। और फिंगरप्रिंट्स क्यों बनते हैं? क्योंकि फिंगरप्रिंट्स एक्चुअली इंटरप्रिटेशन होते हैं आपके डीएनए का, आपके आरएनए का। मतलब आपका जैसा जीनोम होगा उसी तरीके से आपके फिंगरप्रिंट्स होते हैं। तो किसी भी पर्सन का, चाहे वो ट्विंस हो, उनका 100% डीएनए कभी मैच नहीं होता है, इसलिए हर एक का फिंगरप्रिंट भी अलग ही होता है। हमारे जो आईब्रोज है उसका क्या पर्पस है? बाकी 5 सेंसेस का पर्पस तो समझ में आ जाता है, लेकिन आईब्रोज का क्या पर्पस है? तो हम अगर इसको सपोज निकाल दें, जैसे आपने देखा होगा जो मोनालिसा का पेंटिंग है उसमें बहुत कुछ बोला गया है उसके आईब्रोज के रिगार्डिंग, बहुत ही ऐसे अलग अलग चीज़ें वहाँ पे डिस्कवर की गई। लेकिन हमारे आईब्रोज के बारे में क्या, उसका क्या पर्पज़ है? उसका यही पर्पज़ है कि जब आपको स्वेटिंग होता है तो स्वेटिंग होने के बाद जो भी स्वेट है वो डायरेक्टली आंखों में नहीं जाना चाहिए। अगर आप रेन में हो तो रेन वाटर डायरेक्टली आपके आंखों में नहीं जाना चाहिए, इसीलिए हमारे आईब्रोज होते हैं। और अगर आज की दुनिया में बात करें, जिस दुनिया में हम इंटरेक्शन करते हैं लोगों से, वहाँ पे आईब्रोज का use as a non verbal communication भी किया जाता है। जब हमें छींक आती है तो क्या हमारी आंखें बंद ही होती है या हम उसको ओपन रख के भी छींक सकते हैं? और अगर हमने ओपन रख के छींका तो क्या प्रॉब्लम हो सकता है? तो एक ऐसा मिथ्स था कि जब हम आंखों को ओपन रख के जब छींकेंगे तो हमारी आंखें धीरे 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 बाहर आना स्टार्ट हो जाएगी। तो इसके बारे में कोई भी साइंटिफिक प्रूफ नहीं है, तो ऐसा कुछ नहीं होता है। लेकिन क्योंकि हमारे नोस्ट्रिल के थ्रू बैक्टीरियाज बाहर आते हैं, जो भी इन्फेक्शन है वो बाहर डाला जाता है नोस्ट्रिल के थ्रू, और उसी टाइम अगर वो इन्फेक्शन फिर आंखों में चला गया तो आंखें भी इन्फेक्ट हो सकती है। इसलिए हमारे बॉडी का इनबिल्ट mechanism है कि जब हमारी आंखें बंद होती है तभी हम छींकते हैं, या छींकते वक्त हमारी आंखें बंद होती है। तो ऐसे amazing facts regarding science, technology and metaphysics अगर आपको देखने हैं तो ज़रूर मेरे चैनल को आप सब्सक्राइब करो। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो थम्स अप कर देना, कमेंट में लिखो आपको कौन से टॉपिक पे वीडियो चाहिए। Thank you for watching this video and bye.